Rajjo सबके लिए एक ही मैसेज लाती है कि आप कहीं से भी आए हो, आपका बैकग्राउंड जो भी है, जैसा भी है, आपके ड्रीम्स कभी ख़त्म नहीं होने चाहिए और ये उम्मीद नहीं ख़त्म होनी चाहिए कि वो ड्रीम्स हम अचीव नहीं कर पाएंगे। हार्ड वर्क, डिटर्मिनेशन और कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे ही आप कुछ भी अचीव कर सकते हो। तो दैट्स द अल्टीमेट मैसेज जो rajjo लेके आ रही है। और, और एक बात, अम, हमारे लाइफ में इमोशंस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और आप देखोगे कि हर show में लव फैक्टर होता है, है ना? और लव बस रोमांस नहीं होता है, सपोर्ट भी होता है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि arjun rajjo की केमिस्ट्री बस लिमिटेड टू रोमांस नहीं है।
अंडरस्टैंडिंग सपोर्ट है,
He turns out to be the biggest support of a life. वो उनको आगे लेके जाते हैं एंड, um, हेल्प करते हैं।
anti chemistry विद केमिस्ट्री,
या एंटी केमिस्ट्री विथ केमिस्ट्री, तो दैट्स द डिफरेंस।
with chemistry. Okay, Rajjo एक छोटे से गांव में पली बढ़ी है और उसका, उसके, उसके पास, उसके परिवार में सिर्फ उसकी माँ है जिसके इर्द गिर्द उसकी दुनिया घूमती है। और rajjo अपना बहुत ईमानदारी से, बहुत हार्डवर्क से अपना घर चलाती है और एथलेटिक लड़की है और कहीं ना कहीं, अ, उसकी माँ ये सब चीज़ें पसंद भी नहीं करती है, है ना, बिकॉज़ उसकी माँ के कुछ इश्यूज़ हैं, इनके फैमिली के डिस्प्यूट हैं, बट स्टिल rajjo है, चंचल है, आ, उ-, पूरे गांव में बहुत फेमस है, उछलती रहती है, कूदती रहती है। और वन मोर थिंग कि, अ, नाइन्टी परसेंट स्टंट जो हैं वो, अ, celesti ने खुद किए हैं, तो ये, ये celesti नहीं है मेरे लिए, ये rajjo ही है। <laughs> या
arjun एक इंडिपेंडेंट लड़का है, डिस्पाइट कि वो एक बहुत बड़े फैमिली से आते हैं। चाहते तो वो बैठ के खा सकते हैं, आराम से लाइफ कट जाएगी, लेकिन नॉट डूइंग दैट, वो अपने काम को आगे लेके जा रहे हैं, मेहनत करते हैं। और अ, मेहनत वैसे देखा जाए तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन ये खुद के लिए नहीं, दूसरों के लिए करते हैं। ये फर्टिलाइज़र का काम करते हैं, तो इसीलिए प्रोमो में देखा होगा खाद बाबू खाद बाबू बोल, बोला जाता है इनको, जिससे वो इरिटेट होते हैं, लेकिन ओके, गांव के लोग हैं, मतलब बेचारे से बोल रहे हैं, कोई बात नहीं। तो, अम, ये फर्टिलाइज़र्स बनाते हैं भलाई के लिए लोगों के, ताकि वो मदद कर पाए, और बहुत कम दाम में बेचते हैं। ऐसा नहीं है कि मनी माइंडेड होके काम कर रहे हैं, बट सोशल सर्विस जैसा। और, अम, अपने फैमिली को बहुत प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं, और सबके लाडले हैं, उनकी माँ के फेवरेट है, है ना?
हाँ, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
हाँ, और बहुत बहुत ज़्यादा फेवरेट है।
मेरी माँ मुझसे सबसे ज़्यादा प्यार करती है।
<laughs> हाँ, और <laughs> और rajjo और arjun के बारे में बोला जाए तो arjun एक्चुअली बहुत स्नॉबिश है, हल्का सा स्नॉबिश, मतलब उनको हर चीज़ अपने हिसाब से चाहिए।
हाँ,
टाइम पे पाँच बजे मतलब पाँच बजे, अगर फाइव वन या फाइव थ्री फाइव फाइव तो बहुत दूर हो गया, <laughs> फाइव वन भी हो जाता है तो दैट्स लाइक आप टाइम ब्रेक कर रहे हो तो आप पार्ट नहीं ले सकते या कुछ कर सकते हो। मतलब हर चीज़ पंक्चुअलिटी के साथ, टाइम के साथ, प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ होना है। और कुछ भी इधर उधर होता है तो वो बहुत चिढ़ जाते हैं। और rajjo बहुत क्लमजी है। क्लमजी मतलब वो गांव से है, उसने दुनिया नहीं देखी है, उसको तहजीब पता नहीं है, तो इसीलिए arjun बहुत चिढ़ता है उससे। और इनिशियली भी इनकी मीट ऐसी होती है कि इन इनका मतलब फ़ोन तोड़ दिया, फिर सर पे मारा, तो इसीलिए वो इरिटेट हो रखा है काफ़ी। लेकिन एज अ कैरेक्टर बहुत स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। और उनको एक हल्का सा हेल्थ इशू भी है, बट डिस्पाइट दैट मतलब घर पे बैठने से अच्छा वो काम करने को प्रेफर कर रहे हैं, तो बहुत स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है। <laughs> एक बार क्या हुआ था, जो हमने फर्स्ट प्रोमो शूट किया था, और वर्कशॉप के बारे में जस्ट थोड़ा सा, ललित सर जो हमारे डायरेक्टर है, मुक्ता मैम हमारी प्रोड्यूसर, निष्ठा मैम हमारे क्रिएटिव, राम सर और Rajveer सर, हम लोग एवरीडे कर रहे थे वर्कशॉप फॉर अ वीक ना, एक हफ्ते के लिए, अबाउट अ वीक और टेन डेज़। मेरा टेन डेज़ हुआ था, इनके साथ वन वीक हुआ था। तो वो लोगों ने कॉन्स्टेंटली मुझे सपोर्ट किया। ये मेरा पहला काम है, तो जो एक थ्रो होता है ना एक्टर का डायलॉग डिलीवरी में, वो सिखाया गया। फिर स्क्रीन में कैसे लाइट लिया जाता है, <laughs> लाइट लो, और कैसे बोला जाता है, सब बहुत चीज़ चीज़ें हुई है। और वो लोग बहुत सपोर्टिव रहे हैं, स्पेशली Rajveer सर। और जब भी सीन कट भी होता है, I am not lying, जब सीन अभी भी, इनफैक्ट अभी भी, अभी दो महीने से ऊपर हो गए शूट स्टार्ट होके, अभी भी जब सीन कट होता है, ही इज़ लाइक चल लाइंस करते, चल लाइंस करते, बहुत मतलब डिटरमाइंड है। ऐसा नहीं है कि चार shows, आपका चौथा शो है, हाँ फोर्थ शो है, तो वो आराम से बैठ सकते हैं ना, लेकिन नहीं, लेकिन हम लाइंस करेंगे, सीन अच्छे से होना चाहिए। तो that's what I really like about him, he is very dedicated to his work. तो और प्रोमो के बारे में <laughs> हमारा जो सीक्वेंस था एक, जो आपने प्रोमो में देखा, arjun rajjo को पानी से उठाते हुए लेके आ रहे हैं, वो पूल में नहीं किया है हमने, रियल साइट पे किया है, लोनावला में।
या बहुत गहरी नदी थी,
हाँ, बहुत गहरी नदी थी। और मेरी जो ड्यूब गई थी वो सुबह आठ बजे उतरी थी पानी में, फिर साढ़े आठ बजे she couldn't take the cold, फिर वो बाहर आई कोल्ड लेके, और करंट था पानी में, बहुत करंट था और डीप भी था, कुछ दिख नहीं रहा है, और सीन्स भी ऐसे कि डूब के निकलना है ऐसे।
डर गए वो एक्चुअली, डर गए।
तो मैंने बोला कि चलो ट्राई करते हैं, मैं कर लूँगी। फिर मैंने किया। उसके बाद ये आए मुझे बचाने, ऊपर से कूदे <laughs> वो आप लोग जैसे स्क्रीन पे देखते हो ना कि एक बार कूदा निकाल के लेके आ गए, वैसे नहीं होता है।
ऐसा नहीं है।
टेक पे टेक, टेक पे टेक, कभी फोकस का प्रॉब्लम, कभी पोस्चर का प्रॉब्लम, <laughs> कभी लाइट का प्रॉब्लम, बहुत रीटेक्स होते हैं।
कुछ ना कुछ
तो हमारे साथ एक इंसिडेंट हुआ था कि गलती नहीं बोल सकते, मिसकम्युनिकेशन हो गया था। तो हम हार्नेस पे नहीं थे, मैं तो नहीं थी हार्नेस पे, ये हार्नेस पे थे, लेकिन इनका रोप निकाल दिया था और कमर पे रस्सी बंधी थी, कमर पे रस्सी बंधी थी सपोर्ट का रस्सी, ताकि बह गए तो पकड़ सके।
सपोर्ट करने के लिए।
इनके कमर पे रस्सी बंधी है और ऊपर से वो हार्नेस पे कनेक्टेड था। फिर क्या हुआ, वो गांठ ढीली पड़ गई कि कुछ हो गया। उनको एक्चुअली एक शॉट चाहिए था, मुझे पानी से निकाल के लेके जा रहे हैं, तो बस उतने से शॉट के लिए हार्नेस निकाल लिया क्योंकि वो चेहरे पे आ रही थी, क्लोज शॉट था ना। तो इन्होंने मेरे को पकड़ा और हम लोग गए ऊपर, और पता नहीं उन्होंने क्यों इतना ऊपर खींचा, शायद वो भूल गए कि हार्नेस नहीं था <laughs> या ऐसा कुछ। हम लोग रस्सी पे गए ऊपर और वो गांठ खुल गई और हम गिरे नीचे पानी में।
पानी के अंदर।
दो तीन सेकंड के लिए मुझे कुछ दिख नहीं रहा था, ब्लैंक हो गई थी मैं, और मुझे स्विमिंग आती, इनको इतने अच्छे से नहीं आती थी, लेकिन जान इन्होंने मेरी बचाई है। <laughs> arjun ने rajjo को और rajveer ने celesti को बचाया है। एक्चुअल में मेरा सर इनके पैर के नीचे तक जा चुका था, तो पूरा डूब गई थी मैं, बह भी जाती शायद, बचाने आते ऑब्वियसली, बट बहुत नीचे तक चली गई थी।
डूब गई थी पूरा।
लेकिन पता नहीं अचानक शिवजी बन के आए, <laughs> पकड़ा मुझे और खींच के लेके आए ऊपर।
उसके बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये मैंने क्या किया।
<laughs> वो क्योंकि यूजुअली जैसे हाँ बचाता नहीं, उल्टा उसका सपोर्ट लेके ऊपर आने का कोशिश करता है।
Because पानी में डूबता हुआ आदमी कभी दूसरे को बचाता नहीं है, ऊपर आता है कि डूब जाता है वो खुद भी।
हाँ तो thank you.
What you want to say?
हाँ आप बोलिए, आपको कैसा लगा?
बचा के
बचा के नहीं, what was your funny moment and how was your preparation?
Preparation same थी। लखनऊ का लड़का है तो लैंग्वेज का इतना इशू नहीं था, लहजा है जो मेरा साफ़ है ऑलमोस्ट, है ना। और नॉर्मल जो आ, कहानी में जितना लिखा जाता है उतना ही बोलते हैं कि अगर आप उतना भी कर दोगे बहुत हो जाएगा, उसके एक्स्ट्रा नहीं भी करोगे तो it's okay. तो जितना कहानी में लिखा गया था, जो डायलॉग्स थे, उतना ही परफॉर्म किया। उसके बाहर कई बार आदमी भावनाओं में बह जाता है या ख़राब कर देता है चीज़ें, तो वो इनिशियली हम लोगों ने अभी नहीं छेड़ा है उस चीज़ को। तो जितना लिखा था, जितना हमारा कलेक्टिव एक्सपीरियंस है, वो डाल दिया और that's it. Rajjo को मैंने हज़ार रुपये दिए हैं मेरी तारीफ़ करने के, ठीक है, अदरवाइज़ है ना,
हाँ, और वैलिडिटी खत्म।
वैलिडिटी ख़त्म हो गई ना अभी।
कुछ भी ऐसा कुछ नहीं है, he is really hard working, very supportive. ऐसा नहीं है कि बस मेरा रोल अच्छा हो, मेरा पार्ट हो जाए, ये ये भी ध्यान देते हैं कि मैं भी अच्छे से परफॉर्म करूँ।
आ,
अकेले लाइंस नहीं करते हो आप।
नहीं, उसमें आ, उसमें ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। वही बात है कि चीज़ें ज़्यादा तरीके से कई बार बोलकर एक्सप्लेन नहीं की जाती हैं, वैसे समझ में आ जाती हैं चीज़ें, बट या अगर बोलना ही है तो rajjo की नहीं, मैं celesti के बारे में जैसे बताऊं तो जो फर्स्ट इम्प्रेशन होता है वो देखकर वो ये लगता है कि अच्छा, मैं तुझे बताना भूल गया, फर्स्ट डे ऑडिशन था तो मुझे अ, ये लगा कि यार ये लड़की आ गई है, ये तो इंडियन ही नहीं है।
हम्म।
<laughs> तो मैंने कहा ये फिरंगी लड़की क्यों ले आए हैं, मैं बैठ के सोच रहा था वहाँ पर, है ना, बिकॉज इसका लुक भी है, गोरी है थोड़ी सी, है ना, गोरी चिट्टी है, नॉर्थ ईस्ट से वैसे है तो अभी तो ठीक है, थोड़ा बहुत तो हुआ है, नॉर्थ ईस्ट से वैसे है तो स्किन भी अच्छी है, बाल भी एकदम स्ट्रेट।
अभी तो बहुत टैन हो गया है।
तो मैंने कहा यार ये तो rajjo गांव वाली लेकर आने थे, ये तो एकदम अंग्रेज लड़की लेकर आ गए हैं। तो मुझे भी नहीं समझा, ये एकदम फॉरेनर दिखती है, हाँ, ये विदाउट मेकअप एंड ऑल। मैंने कहा ये तो गड़बड़ कर दी। जब इसने कॉस्ट्यूम पहना, जब इसने लाइनें याद की और जब इंटरेक्शन हुआ, हमने परफॉर्म किया, तो वहाँ पर समझ में आया कि नहीं, अ, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिनको आपको ढालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो अपने आप ही नेचुरल उस शेप में आ जाती हैं। तो celesti भी वैसी ही है कि इसको ये बोलती है कि बहुत एफर्ट लगता है, पर मैं दूर से जब देख रहा होता हूँ तो पूरा एफर्टलेस दिखता है मुझे कि जो बीइंग है, मतलब मैं काम कर चुका हूँ, बीइंग ए न्यू कमर, वो मुझे बहुत ऐसे लगता है कि यार वाह, मतलब छोटे बच्चे को देखते हो या एक नए को देखते हो तो ऐसा लगता है कि यार ये कमाल कर रहे हैं ऑन स्क्रीन। तो या दैट्स इट।